नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे duphaston tablet के बारे में, जो कि महिलाओं की दिक्कतें या जो बीमारियां है उसको ख़त्म करने वाली टैबलेट है। इस वीडियो में हम जानेंगे duphaston tablet के बारे में, जो कि महिलाओं की ऐसी कौन-कौन सी दिक्कतें हैं या बीमारियां हैं उसको ख़त्म करती है, इसके उपयोग क्या है और उपयोग करने के बाद कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, किन महिलाओं को ये टैबलेट नहीं खानी चाहिए और इसको लेने का तरीका क्या है, कितनी डोज में कितनी मात्रा में इसको खाना चाहिए, पूरी डिटेल से duphaston tablet के बारे में हम बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। मैं हूं आपका होस्ट प्रजापति vikas और आप देख रहे हैं जेनी एजुकेशन यूट्यूब channel. आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। चलिए बात करते हैं duphaston tablet के बारे में। duphaston tablet के अंदर प्रोजेस्टिन है और ये प्रोजेस्टिन एक प्रकार का हार्मोन है जो क्या करता है, महिलाओं में मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करता है, मासिक धर्म का जो चक्र है उसको रेगुलेट करता है। और ये हार्मोन क्या करता है, जो पीरियड्स में इरेगुलरिटीज आती है, असामान्य मासिक धर्म होता है तो उसको नॉर्मल करता है। और जब भी इस हार्मोन की कमी होती है तो हार्मोन की कमी को पूरा करने के लिए ये टैबलेट दी जाती है। तो इस टैबलेट का उपयोग हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी में किया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में, कौन-कौन सी बीमारियों में ये काम आती है। सबसे पहला इसका उपयोग किया जाता है फीमेल इनफर्टिलिटी में। महिलाओं में बांझपन की समस्या देखने को मिलती है, प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाती है, तो बांझपन की समस्या को दूर करने के लिए फीमेल इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट में duphaston tablet दी जाती है। इसके अलावा मासिक धर्म के दौरान जो दर्द होता है उस दर्द को कम करने के लिए भी ये टैबलेट देते हैं और एंडोमेट्रोसिस के ट्रीटमेंट में भी ये टैबलेट दी जाती है। अब एंडोमेट्रोसिस में क्या होता है कि महिलाओं में जो गर्भाशय है उसमें गांठ बनने लगती है, जो टिश्यू है उसकी अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होने लगती है और ये जो टिश्यू की ग्रोथ है ये फेलोपियन ट्यूब में भी हो सकती है, ओवरी में भी हो सकती है और उस दौरान दर्द भी होने लगता है। तो एंडोमेट्रोसिस के ट्रीटमेंट में duphaston tablet डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जा सकती है। साथ ही साथ इसका उपयोग एमनोरिया के ट्रीटमेंट में किया जाता है। एमनोरिया मतलब ऐसी समस्या, ऐसी कंडीशन जिसमें पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं या फिर जो पीरियड्स है, मासिक धर्म है वो बंद हो जाते हैं, या फिर अनियमित पीरियड आते हैं, रेगुलर पीरियड नहीं आते हैं, टाइम से पहले आ जाते हैं या टाइम के बाद आते हैं। अनियमित पीरियड्स के ट्रीटमेंट में भी duphaston tablet दी जा सकती है। इसके अलावा गर्भाशय रक्तस्राव होता है या ब्लीडिंग होती है तो उसके ट्रीटमेंट में ये टैबलेट देते हैं। देखिए, गर्भाशय रक्तस्राव किसी भी कारण की वजह से हो सकता है या फिर क्लियर किट या अनवांटेड यूज़ की है उसकी वजह से रक्तस्राव रुक नहीं रहा है तो उसके लिए duphaston tablet देते हैं ताकि जो ब्लीडिंग है वो रुक जाए। इसके अलावा इसका उपयोग मिसकैरेज के ट्रीटमेंट में भी होता है। देखिए, मिसकैरेज में क्या होता है, जो नौ महीने से पहले ही जो प्रेगनेंसी है वो टर्मिनेट हो जाती है प्रेगनेंसी खत्म हो जाती है। तो मिसकैरेज के ट्रीटमेंट में duphaston tablet दी जा सकती है ताकि मिसकैरेज का चांसेस कम हो और नौ महीने पूरे होने के बाद बेबी की डिलीवरी हो जाए, क्योंकि नौ महीने से पहले अगर डिलीवरी हो जाती है तो वो मिसकैरेज हो जाता है। तो मिसकैरेज को रोकने के लिए duphaston tablet दी जा सकती है। इसके अलावा जो मिसकैरेज है इसको स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन भी कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसकी वजह से सिर दर्द हो सकता है, नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, वेट गेन हो सकता है। देखिए इसका एक बड़ा साइड इफ़ेक्ट है duphaston tablet का कि इसकी वजह से वेट गेन होने लगता है, वजन बढ़ने लग सकता है। साथ ही साथ पेट में अपच जैसी समस्या देखने को मिल सकती है, ब्रेस्ट में पेन हो सकता है, ब्रेस्ट टेंडरनेस हो सकती है और माइग्रेन भी हो सकता है। तो ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, ज़रूरी नहीं है कि सारे ही साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिले। कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट अगर देखने को मिलते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है, उनसे कंसल्ट करना है और मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करना है। अब बात कर लेते हैं duphaston tablet की प्रिकॉशन के बारे में, वो कौन सी महिलाएं हैं जिनको ये टैबलेट नहीं खानी चाहिए। पहला है हार्ट प्रॉब्लम, जिन महिलाओं को हार्ट प्रॉब्लम है उनको ये टैबलेट नहीं खानी है। लीवर प्रॉब्लम है तो उनको भी नहीं खानी है। किडनी के पेशेंट है तो उनको भी नहीं खानी है। और अगर प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उनको भी ये टैबलेट यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी है, बिना डॉक्टर की सलाह के मेडिसिन नहीं खानी है। सेल्फ मेडिकेशन अवॉइड करना है। चलिए बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में और कैसे उपयोग करना है। तो इस टैबलेट का उपयोग खाना खाने के बाद में किया जाता है और अडल्ट्स की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये टेन एम जी टैबलेट दिन में दो बार या दिन में तीन बार दी जा सकती है, सुबह शाम या सुबह दिन में और शाम को तीन टाइम टैबलेट लेने की सलाह दी जा सकती है, डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे। और ये जो टैबलेट है तीन महीने से ज़्यादा उपयोग नहीं करनी चाहिए, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। और ज़्यादा अच्छा रहेगा आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस टैबलेट का उपयोग करें। तो आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर या pharmacist की सलाह ज़रूर लेनी है, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। तो आप सभी को पता चल गया होगा duphaston tablet के बारे में, इसके उपयोग, साइड इफेक्ट, प्रिकॉशन और डोज के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखेगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।